प्यारे बच्चों, अब हम सेक्शन बी करेंगे class 10th के sample paper का। Section B consist of 24 question, serial number 25 to 48. Attempts any 20 questions from this section. The first attempted 20 question would be evaluated, यानी 20 क्वेश्चन ही चेक किए जाएंगे। लाइम स्टोन हीटेड स्टेप 1 है तो X plus C O two बनता है। अगेन जब वाटर के साथ इसकी रिएक्शन करते हैं तो स्लेक्ड लाइम बनता है। Identify the correct option from the given table which represent the type of reaction. तो ए बी सी डी है, आ, तो इसका करेक्ट आंसर सी है, क्योंकि पहले में एंडोथर्मिक है, हीट इसको मिल रही है। दूसरे में जब ये वाटर के सी ए ओ बनता है, जब सी ए ओ वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। तो the correct answer is C. ठीक है, next question, in which year is the concentration of hydrogen ion the highest. तो आप ईयर में ये देख लेते हैं कि पीएच वैल्यू किस ईयर में कम है, तो ईयर 2002 में सबसे कम है पीएच वैल्यू, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी कि year 2002। Next question, the diagram shows the reaction between metal and dilute acid. ये आप देख सकते हैं मेटल और डाइल्यूट एसिड की रिएक्शन है। What is the reason for different behaviour of magnesium in test tube B. बाकी सारी मेटल तो नीचे है लेकिन मैग्नीशियम ऊपर तैर रहा है, तो रीज़न बता सकते हैं आप। तो इसका आंसर है B, magnesium reacts with dilute HCl to produce hydrogen gas which helps in floating. Next है, the table shown below give information about four substance A, B, C and D. Substance और मेल्टिंग पॉइंट है और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, सॉलिड और लिक्विड। ए जो है उसका मेल्टिंग पॉइंट 295 है और गुड कंडक्टर है, और ये भी लिक्विड एक्वस स्टेट में भी गुड कंडक्टर है। बी का मेल्टिंग पॉइंट 1210 है और ये पुअर है कंडक्टर सॉलिड में और लिक्विड में गुड है। सी 1890 है इसका मेल्टिंग पॉइंट और सॉलिड में पुअर है और लिक्विड में गुड कंडक्टर है। डी 1160 है मेल्टिंग पॉइंट के में और सॉलिड में पुअर कंडक्टर है और लिक्विड या एक्वस सॉल्यूशन में भी पुअर कंडक्टर है। तो हमें इसमें identify ionic compound from the above given substance. तो बी और सी ले लेंगे क्योंकि ये लिक्विड और एक्वस सॉल्यूशन में गुड कंडक्टर होते हैं आयनिक कंपाउंड और हाई मेल्टिंग पॉइंट होते हैं, तो ये दोनों को ले लेंगे बी और सी को। तो आंसर हो जाएगा इसका बी, यानी बी में ही बी सी ये बना ना।
नेक्स्ट है, Vinay observed that the stain of a curry on a white shirt become reddish brown when soap is scrubbed on it, but it turns yellow again when the shirt is washed with plenty of water. What might be the reason for his observation? तो इसके रीज़न ये हो सकते हैं, एक तो सोप होता है बेसिक इन नेचर, ठीक है। Turmeric is a natural indicator which gives reddish tinges in bases, bases के साथ रेड कलर देती है टर्मरिक। तो हमारा आंसर होगा second and third, second and third, यानी कि आंसर होगा B. In which of the following setup would the bulb glow? पहले सेटअप में क्या है, डाइल्यूट एच सी एल सॉल्यूशन है, तो यस इसमें, अ, बल्ब जो है ग्लो करेगा। दूसरे में शुगर सॉल्यूशन है तो नहीं करेगा। तीसरे में अल्कोहल है तो इसमें भी नहीं करेगा। चौथे में लाइम वाटर है, ठीक है। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें फर्स्ट एंड फोर्थ, यानी कि B. The correct answer is B. Next question देख लेते हैं। Question number 31 to 35 consist of two statement, ध्यान से करिएगा इसको। Assertion A and reason R. Answer these question selecting the appropriate option given below. पहले ऑप्शन आप देख रहे हैं, ए ऑप्शन आपको लिखना है जब both A and R are true and R is the correct explanation of A, दोनों सही हो और रीजन जो है उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन कर रहा हूँ। बी आंसर देंगे जब both A and R are true and R is not the correct explanation of A. C answer तब होगा जब A is true but R is false. D होगा जब A is false but R is true. तो सबसे पहले तो आपको देखना है फॉल्स और ट्रू कौन कौन से हैं इनमें से। 31 है assertion, fresh milk in which baking soda is added takes a longer time to set as curd, तो ये तो राइट है बिल्कुल, ठीक है। Baking soda decrease the pH value, तो ये रॉन्ग है क्योंकि बेकिंग सोडा इंक्रीज करता है पीएच वैल्यू, ठीक है। तो पहला राइट है, दूसरा रॉन्ग है, यानी इसका आंसर हो जाएगा सी। तो इसका आंसर हो गया सी, ठीक। Uh, 32 assertion, decomposition of vegetable matter into compost is an endothermic reaction, ये रॉन्ग है क्योंकि ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है और रीजन है decomposition reaction involves breakdown of a single reactant into simpler products, ये राइट है, पहला रॉन्ग दूसरा राइट, इसका मतलब होगा डी, आंसर होगा डी, पहला फॉल्स है और आर टू है। 33 assertion, resin sense gums are stored in old xylem tissue in plants, ये राइट है। Resin sense gums facilitate transport of water molecules, ये रॉन्ग है। तो इसका आंसर पहला राइट दूसरा रॉन्ग, तो आंसर क्या होगा सी, 33 का होगा answer C. Next question, sky appears blue in the day time, yes right है ये।
White light is composed of seven colours, ये भी राइट है, लेकिन ये इसका करेक्ट इसको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा B. Both are right but R is not the correct explanation of Assertion, तो आंसर इसका बी होगा। The table given below shows the reaction of a few element with acid and bases to evolve hydrogen gas. तो ए एसिड के साथ कोई रिएक्शन नहीं कर रहा, बेस के साथ भी नहीं। बी एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, इवॉल्व कर रहे हैं hydrogen gas. C B, C नहीं कर रहा, डी कर रहा है। तो 35 का हमारा आंसर होगा बी, यानी कि बी एंड डी जो एलिमेंट हैं वो एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स बनाते हैं। 36, in which of the following groups of organism blood flows through the heart only once during one cycle of passing through the body? तो इसका आंसर है 36 का D, shark, dogfish, stingray. What is the common between extensive network of blood vessels around walls of alveoli and in glomerulus of nephron, thin walled capillaries richly supplied with blood? क्योंकि वहाँ गैसेस का एक्सचेंज होता है या फिल्ट्रेशन के लिए। 38, plant use completely different process for excretion as compared to animal. Which one of the following process is not followed by the plants for excretion? They can get rid of excess water by transpiration, ये राइट है। They selectively filter toxic substance through their leaves, तो ये नहीं फॉलो होता, बी, इसका आंसर होगा बी। बाकी नीचे के भी सब फॉलो होते हैं। Waste products are stored as resin and gums in old xylem, ये भी राइट है। They excrete waste substance into the soil around them, ये भी राइट है। 39, if the power of a lens is minus four D, then it means that the lens is a concave lens of focal length minus five meter. तो इसका हम आंसर, अ, ही निकाल लेते हैं। एफ इज इक्वल टू होता है, एफ होता है वन अपॉन पी, लेकिन इन मीटर में, ठीक है। तो, अ, वन कितना, पी कितना है, माइनस फोर, माइनस फोर, तो ये आ जाएगा आपका point two five, point two five metre आ जाएगा माइनस में, यानी कि अगर इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे, 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। अब माइनस जो होता है वो कनकेव लेंस का होता है, इसलिए इसका आंसर होगा सी। 39 का आंसर होगा सी।
40 है, rays from sun converge at a point 15 centimetre in front of a concave mirror. इसका मतलब है उसका जहाँ कन्वर्ज होता है यानी फोकस उसका 15 सेंटीमीटर का है। Where should an object be place so that the size of its image is equal to the size of the object. तो सिंपल है, टू एफ पर रखना पड़ेगा। टू एफ का मतलब है पंद्रह, fifteen into two is equal to thirty, thirty centimetre in front of mirror. तो उसका आंसर होगा ए, 40 का answer A. Next question, in which of the following groups of organism food material is broken down outside the body and then absorbed in? तो ये तो होते हैं saprophyte, yeast, mushroom and bread mould, सड़े गले पदार्थों से ही अपना भोजन लेते हैं। In a person the tubular part of nephron is not functioning at all, what will its effect be on urine formation? तो वह यूरिन मोर डाइल्यूटेड होगा क्योंकि छंद हो जाएगा वो, लेकिन रीऑब्जर्व नहीं होगा water. The real image of a candle flame formed by lens is 3 times the size of the flame and the distance between lens and image is 80 centimeter. What distance should the, uh, candle be placed from the lens? यानी कि if the real image of a candle formed from the lens is 3 times, 3 times the size है, magnification क्या होगा 3, uh, and the distance between lens and the image is 80 centimeter. तो हमारा होता है फार्मूला ये m is equal to v upon u। तो हमें तो u निकालना है, तो u is equal to हो जाएगा v यानी कि 80 अपॉन 3, और u हमेशा माइनस में होता है इसलिए आंसर, क्योंकि इमेज वस्तु रखी जाती है हमेशा लेफ्ट साइड, तो माइनस में आएगा, तो डी आंसर आ जाएगा इसका। 44, while looking at the above diagram, Nalini concluded the following. The image of the object will be a virtual one. ये रॉन्ग है, वर्चुअल नहीं बनेगी भाई। The reflected ray will travel along the same path as the incident ray, but it, it is in opposite direction. ये राइट है। The image of the object will be inverted. ये भी राइट है। This is a concave mirror and hence the low focal length will be negative. ये भी राइट है। तो which one of the above statement are correct? तो ये देख लेते हैं इनमें से कौन सा करेक्ट है। Second, third and fourth. Second first वाला रॉन्ग है, बाकी सारे करेक्ट हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी।
Next question, medium 1 2 3 4, ठीक है, फिर दोबारा से मीडियम 1 में आ गए। तो in the above diagram light is travelling through different medium. It is noted by scientist that angle 1 is equal to angle 3 is equal to angle 4, but angle 2 is less than angle 1. Which of the following statement would be correct? ये तो आपको दिख ही रहा है कि एंगल 2 जो है वो एंगल बाकी एंगल से कम है, ठीक है, एंगल 1 से कम है, और एंगल 1 3 और 4 सेम दिख रहे हैं, ठीक है, एंगल 1 3 और 4 आपको सेम दिख रहे हैं, एंगल 2 कम दिख रहा है। तो medium 1 is the denser than the medium 3। इसमें से आपको बताना कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्ट है, ठीक है, इसमें हम करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताते हैं। 45 का आंसर आएगा D. Medium 1 and 3 are essentially the same, जब दोनों के एंगल सेम है तो सेम ही है, but medium 2 is denser than the 1 and 3। Medium 2 denser है, तभी आप देख सकते हैं मीडियम 2 में जो लाइट रिफ्रैक्ट हुई तो वो नॉर्मल की तरफ बैंड हुई। अगर नॉर्मल की तरफ बैंड हो रही है तो इसका मतलब वो जो है, अ, मीडियम उससे सॉलिड है, उससे डेंस है, मोर डेंस है। तो आंसर हमारा हो जाएगा D. Medium 1 and 3 are essentially the same medium, but medium 2 is denser than the 1 and 3, ठीक है। सिंपल सा ये है कि इसमें मीडियम जो है 2 वो डेंसर है बाकी मीडियम से, क्योंकि अभिलंब की तरफ झुक रही है, नॉर्मल की तरफ बैंड हो रही है rays. The refractive index of the flint glass is 1.65 and that for the alcohol is 1.36 with respect to air. What is the refractive index of the flint glass with respect to alcohol? तो भाई इसको 1.6 कर एक इस तरह से कर लेंगे। Refractive index of flint glass 1.65 होगा, ठीक है, अपॉन अल्कोहल है 1.36। तो इसके रिस्पेक्ट में बताना है, तो इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 1.21, यानी आंसर हो गया बी। 46 का आंसर हो गया B. Next question 47, the above lens has a focal length of 10 centimeter. The object of height 2 millimeter is placed at a distance of 5 centimeter from the pole. Find the height of the image. तो इसमें आप लेंस फॉर्मूला का यूज़ करके v निकाल लेंगे, ठीक है, u तो गिवन है ही, तो v निकाल लेंगे। जब v तो m हो जाएगा, m, m is equal to v upon u होता है, ठीक है। तो आप अगर जब v निकालें तो मैग्निफिकेशन आपका आ जाएगा और इसका करेक्ट आंसर होगा A।
सी फोर मिलीमीटर, क्योंकि मिलीमीटर में ही दिया हुआ ना पहले भी, फोर मिलीमीटर डबल साइज की बनेगी। नेक्स्ट है, a cable manufacturing unit tested few elements on the basis of their physical properties. Properties हैं malleability, ductility, ductile electrical conductivity और मेल्टिंग पॉइंट। डब्ल्यू जो है एलिमेंट में ये सारी चीज़ें हैं, मेलेबिलिटी भी है, डक्टाइल भी, इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी भी, मेल्टिंग पॉइंट भी हाई है। एक्स, वाई और जेड में कुछ है, इसमें प्रॉपर्टी कुछ नहीं है। तो तार बनाने के लिए डक्टिलिटी तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो which of the above element were discarded for use by the company, तो एक्स वाई जेड जो है उन्होंने डिस्कार्ड कर दिए। कारण क्या था एक्स वाई जेड में, क्योंकि इनके मेल्टिंग पॉइंट भी लो हैं एक्स वाई के, ठीक है, और कंडक्टिविटी जो है जेड की तो नो ही है, और डक्टाइल एक्स वाई के नो है, तो एक्स वाई और जेड तो कैंसिल हो ही जाएंगे, क्योंकि हाई मेल्टिंग पॉइंट चाहिए और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी चाहिए और डक्टिलिटी चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी which of the above element were discarded for use by the company, ये डिकार्डेड नहीं डिस्कार्डेड, एक्स वाई जेड डिस्कार्ड हो गया तो बी आंसर है, और डब्ल्यू सिलेक्ट कर लिया गया। इस तरह से आज हमने बी पार्ट करा, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब हम उसके बाद सी पार्ट देखेंगे।